नवस्कार दोस्तो आज मैं आपके पास लाया हूँ रियल मी नार्जो 10A vs MI 8A डुएल का कमप्यारिजन वीडियो के साथ करेंगे कमप्यारिजन वीच वान इस बेस्ट नवस्कार दोस्तो मेरा नाम है राज विश्व मुवाइल टेक में आपका बहुत-बहुत स्वागत है वीडियो स्टाट केने से पहले वीडियो को लाइक और चैनल को सस्काइब करना ना हो ले इसी तरह मुवाइल रिलेटर जार करें इस चैनल पर अपलोड होता है इसलिए चैनल को सस्काइब पहना न हो ले चलो बिनापने ट्रेने से जानते हैं वीच्वान इस बैस चलो शुलो करते हैं पहले हम जानने लेते हैं दोनों मोबाल के बासटो की बारे में तो गाइस जैसा कि देख सकते हो दोनों ही मोबाल में आपको 5000 mh का big battery option मिल जाता है look भी काफी अच्छा है दोनों mobile का real view का branding के साथ आता है real view narjo 10a triple camera का setup and finger pin sensor मिल जाता है macro connector के साथ आता है तो MI8A dual में आपको dual camera का setup मिल जाता है look भी काफी अच्छा है sky white का ये mobile है 18 watt first charging separate करता है type c connector के साथ आता है दोनों ही mobile में आपको मिल जाता है water drop screen का option मिल जाता है 195 gram का real view narjo 10a आता है तो MI8A dual में आता है 186 gram दोनों ही light weight में काफी अच्छा है मिल जाता है आपको 195 gram का real view narjo थोड़ा heavy लग रहा है पकर्ण में थोड़ा heavy लग रहा है डिस्प्ले के बारे में आता है तो real me narjo 10a में आपको मिल जाता है 6.52 inch 16.56 cm आ जाता है revolution आपको मिल जाता है 1600 x 720 फिक्सल AD plus डिस्प्ले के साथ आता है 89.8 skin to body ratio आपको मिल जाएगा MI के बारे में आता है तो MI आपको मिल जाता है 6.22 inch 15.8 cm के साथ आता है revolution आपको मिल जाएगा 1520 x 720 फिक्सल full HD डिस्प्ले के साथ आता है gorilla glass 5 का protection के साथ 81.48 skin to body ratio आपको मिल जाता है डिस्प्ले जासा की देख सेकते हो realme narzo 10a में काफी deep color में आता है color and mi edit real में काफी color subject आ रहा है color में काफी MI काफी आथा आ रहा है narzo 10 में आपको थोड़ा big screen का option मिल जाता है camera के बारे में आता है तो realme narzo 10a big camera आपको मिल जाता है first camera आपको मिल जाता है 12 MP main camera secondary camera आपको मिल जाता है 2 MP portrait third camera आपको मिल जाता है 2 MP super macro front camera आपको मिल जाता है 5 MP MI के camera आता है तो 13 MP main camera आपको मिल जाता है first camera secondary camera आपको मिल जाता है 8 MP super macro plus portrait के option मिल जाता है front camera आपको मिल जाता है 8MP तो better होगा camera आपको 8MP मिल रहा है Realme Nargo से front 5 मिल जाता है तो MI आपको 8 का option मिल जाता है Processor fixture के बारे में आता है तो Realme Nargo 10 को मिल जाता है Operating System Android 10 का option मिल जाता है and processor आपको मिल जाता है MediaTek G70 Quad-Core 2.MHz Processor के साथ आपको मिल जाता है Gaming के लिए काफी अच्छा phone है MI की Processor के बारे में आता है तो Android Pie का option मिल जाता है देख सकता हो and processor आपको मिल जाएगा Snapdragon 439 का Quad-Core Processor 2.MHz का Processor आपको मिल जाता है काफी अच्छा है ये mobile भी तो gaming के लिए काफी अच्छा TikTok है